सो बाइनरी कोड़ेट डेसिमल नामस ही समझ में आ रहा है पहला रूल यह है कि इसमें फोर बिट बाइनरी एकुवेलेंट यूज होता है जिरो से रेके नाइन डेसिमल जो डिजिट होती है उनके लिए और दूसरी चीज़ अगर कोई बड़ा नंबर है बड़ा डेसिमल नं कि हर ایک डिजिट को हमें उसके 4-bit इक्विवेलेंट बाइनरी नंबर से रिप्लेस करना है ठीक है सबसे पहले समझते हैं कि 4 bit binary equivalent for 0 to 9 decimal मतलब हमें एक table समझेंगे क्योंकि decimal में 0 to 9 digit ही होती है तो हमें यहाँ पर 0 to 9 का 4 bit binary equivalent निखालना है 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 0 को 4 bit binary में हम कैसे लिखेंगे 1, 2, 3, 4 1 को 0, 0, 0, 1 2 को 0, 0, 1, 0 समझे हैं आप यह 1, 2, 4, 8 यह weights हैं इसके अब उसे साब से आप इसको calculate कर सकते हैं कि कौन सा number कौन सी bit को on रखने पर 4 bit में क्या number मनेगा 0, 0, 1, 1, 4 को 0, 1, 0, 0, 5 को 0, 1, 0, 1 6 को 0, 1, 1, 0, 7 को 0, 1, 1, 1 8 को 1, 0, 0, 0 और 9 को 1, 0, 0, 1 ठीक हैं इस तरीके से हम binary coded decimal में हर एक decimal digit जो होती है उसका 4 bit binary equivalent लिखते हैं अब सवाल यह है कि किसी भी decimal number का BCD क्या होगा तो यह आपको तो समयन में आ गया है ठीक हैं अब हम एक example लेते हैं इस table को यह रहने जेते हैं example लेते हैं और example यह आपको दिया है 245 यह हमें दिया है decimal में हमें इसका BCD find out करना है ठीक है 245 का सबसे simple है यह आपको कुछ भी नहीं करना है इसे दूर दूर लिख लेंगे 245 और हर एक जो decimal digit दी होई है उसका binary equivalent 4 bit जो है वो आपको note कर लेना है जैसे 2 का क्या है 0010 0010 4 का क्या है यह वाले 4 का 0100 0100 और 5 का है 0101 ठीक है तो 245 का BCD क्या हुआ 0010 0100 0101 यह जो आया वो 245 का क्या है BCD इस तरीके से आप binary coded decimal में किसी भी decimal number को convert करेंगे एक example और देखते हैं similarly for fractional number 38.49 अगर दिया हुआ है तो आपको क्या करना है बिल्कुल वही करना है 3 को हम कैसे लिख पहले सबसे पहले दूर दूर लिख लें क्योंकि इससे आपको number बनाने में असानी होगी 3 को कैसे represent करेंगे 4 bit binary में 0011 0011 8 को 1000 1000 4 को 0100 9 को 1001 पॉइंट को वही रहाएंगे जहां पर है 0011 1000 0.0100 001 यह रहा आपका BCD इस decimal number का इस तरीके से आप binary coded decimal में convergence परफॉर्म करेंगे किसी भी decimal number को binary coded decimal में convert करना है तो जो भी number दिया हुआ है उसकी हर एक decimal लिजिट को उसके 4 bit binary equivalent से आपको replace करके लिखना है ओके